तो है नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले होंगे जो FLIPKART की BIG BILLION DAY SALE यानी कि बीबीडी सेल आई हुई है। इसमें जो सबसे अच्छा और BEST TWS मेरे को लगा वो मैं आप लोग को सजेस्ट करने वाला हूँ। तो अब मैं आप लोग को मैं अपने विश लिस्ट में ऐड कर रखा हूँ, तो मैं आपको सीधे अपने विश लिस्ट में दिखाता हूँ कि मैंने जिस जिसको शॉर्ट लिस्ट किया है वो। तो सबसे पहला जो मेरे सामने आता है वो मीवी का डुओपॉड एम ट्वेंटी है। इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी थी। ये बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा बट इस प्राइस में ये बहुत किलर डील है। इसके साथ बहुत सारे कलर्स भी आते हैं और ये बहुत वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है अपने इस प्राइस पर। तो आप चाहो तो इसे परचेज़ कर सकते हो और मैंने इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है अपने चैनल पर, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, चाहो तो आप उसे देख करके ही परचेज़ करना। तो नेक्स्ट की बात की जाए, जो मेरा अगला है, ये भी मीवी की तरफ से आने वाला है। मीवी का वो ये एम फोर्टी है, वो एम ट्वेंटी था। इसमें थोड़ा सा अच्छा कंफर्ट मिलता है। मीवी ने जब लॉन्च किया था तब ये चीज़ कहा था और इसका रिव्यू भी बहुत अच्छा है और ये थोड़ा प्रीमियम क्वालिटी मीवी के साथ है कि ये थोड़ी क्वालिटी बहुत मेंटेन रखते हैं और ये बहुत सही है, मतलब आप चाहो तो इसे भी कंसीडर कर सकते हो। और दूसरा हम अगर देखते हैं तो एक साउंड कोर का है, इसमें आपको भी ये भी बहुत अच्छा है, इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है। मैंने यूज़ नहीं किया बट रेटिंग को देख कर लगता है कि हाँ मे बी ये बहुत अच्छा होगा। तो उम्मीद करते हैं अगर आपका बजट इतना एक्सटेंड हो सकता है ज़रूर आप परचेज़ कर सकते हो। आपको 18 मंथ्स की वारंटी भी मिलती है, तो ये बहुत अच्छे और किलर प्राइस पे मिल रहा है। जनरली ये 17 टू 1800 का मिलता है। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट की अगर हम लोग बात कर लेते हैं जो कि मेरे को सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, Realme Buds Q two new with NO, यानी कि इसमें आपको एनवायरमेंटल नॉइज़ कैंसिलेशन भी मिलता है। तो ये जनरली इतने सस्ते में नहीं मिलता है। ये रिसेंटली कुछ, कुछ सिक्स मंथ्स या फाइव मंथ्स पहले लॉन्च हुआ था। ये भी बहुत अच्छे और आपको इसमें गेमिंग मोड भी मिलता है। और रियलमी बड्स जो मैं जिसका मैंने रिव्यू दे रखा था वो भी मैं यूज़ कर रहा हूँ रियलमी का। तो इसका ऑफिशियल एक ऐप आता है रियलमी लिंक करके, उससे चाहो तो आप कंट्रोल कर सकते हो। ये भी अपने इस प्राइस पे बहुत किलर, किलर डील है। तो अब नेक्स्ट की बात की जाए तो ये जो मैं यूज़ कर रहा था Realme Buds Air two new with active noise cancellation, literally दोस्तों यार मैंने इसे थर्टी थ्री हंड्रेड परचेज़ किया था और ये अभी सिर्फ twenty four hundred rupees, twenty five hundred rupees का है। यार अगर तुम्हारा बजट है तो तुम ले लो। मैं अभी भी यूज़ कर रहा हूँ। मैं अगर शॉर्ट रिव्यू बता दूँ आपको उसके ऊपर तो मेरा, मैं उससे अभी तक यूज़ कर रहा हूँ और मैं उसके ऊपर मैंने लगभग टू आवर्स और टू आवर्स से ज़्यादा लगातार मैंने एक टाइम पे यूज़ किया है उससे। उसकी जो बैटरी बैकअप भी बहुत अच्छा है और कंफर्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो चाहो तो आप कंसीडर कर सकते हो। अगर आपको इसके ऊपर रिव्यू वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन सॉरी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं इसके ऊपर भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगा।
नेक्स्ट प्रोडक्ट की अगर बात की जाए, ये Realme Buds Q2 आता है। ये एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन ओप्पो के बाद शायद सबसे सस्ता ओप्पो का भी एक आता है, जिसमें आपको ओप्पो वाला मिलता है कुछ नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का और ये भी टू थाउज़ेंड रुपीज़ का विद टू हंड्रेड सुपर कॉइन के साथ। ये बहुत वैल्यू फॉर मनी है इसका। ये रियलमी बड्स क्यू जो एयर टू था, उसके बाद ये लॉन्च किया गया था। तो ये भी बहुत अच्छा है, अगर आपको एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन चाहिए, वो भी रियलमी की तरफ से, तो उम्मीद करते हैं ये बहुत सही रहेगा। तो अब अगर नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात की जाए, ये डीजो की तरफ से आता है। देखिए भाई, अभी मैंने आपको Q2 new दिखाया, तो मेरे को ऐसा लगता है कि Q2 new और गो पॉड्स डी विथ ये जो रियलमी का है ना, ये दोनों सेम है, लेकिन डीजो था यहाँ पे तो मैंने इसे भी ऐड कर दिया है इन्वायरमेंटल नॉइज़ कैंसिलेशन के साथ, यानी कि ई के साथ ये आपको मिलेगा। तो रियलमी इसका भी एक अपना ऐप है, उस ऐप के थ्रू आप चाहो तो इसे भी कंसीडर कर सकते हो। नेक्स्ट की जाए तो थोड़ा मैंने अब गेमिंग, जो मेरे भाई लोग गेमिंग करना चाहते हैं उनके लिए है, ये 65 फाइव एम एस लेटेंसी वाला विंग्स का फैंटम गेमिंग TWS है। ये भी बहुत अच्छा, 1500 में अगर आप गेमिंग करते हो, पबजी खेलते हो तो इसके लिए ये बेहतर रहेगा। लेकिन देखा जाए अगर आप गेम खेलते हो तो उस सबसे अच्छा वायर्ड वाला ईयरफोन होता है, तो आप चाहो तो वायर्ड वाला ही ईयरफोन यूज़ करो। नेक्स्ट की बात अगर की जाए, ये आपको ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में twenty five hours play time के साथ मिलता है। ये आपको रिसेंटली लॉन्च हुआ था, इसके ऊपर ज़्यादा वीडियो नहीं बन रखी है, लेकिन ये भी विंग्स का एक्स फायर है। तो उम्मीद करते हैं अगर आपको ये लेना है तो आप चाहो ज़रूर ले सकते हो, लेकिन आपको बस ये सिर्फ गेमिंग ओरिएंटेड ही रहने वाले हैं। आप चाहो तो अगर आप मन है कि आ, मतलब सॉन्ग वॉन्ग प्ले करें या कुछ अलग करें तो उसके लिए <clears throat> सॉरी उसके लिए ये बेहतर नहीं रहेगा। आप सिर्फ गेमिंग कर सकते हो, अगर आप पबजी वाले बंदे हो या कोई दूसरा गेम खेलते हो तो उसके लिए ये बेहतर रहने वाला है। नेक्स्ट की बात की जाए, ये बोल्ट कंपनी का है एयरबेस, ये आपको नाइन हंड्रेड रुपीज़ का मिलता है। ये थोड़ा सस्ता था, इसे मैंने इसे यहाँ ऐड कर रखा है। और नेक्स्ट की बात की जाए, सॉरी मैंने लगता है गलती से दो दफ़ा साउंड कोर का ऐड किया था। लास्ट मेरे पास लास्ट सेकेंड जो बचता है वो है बोट का एयरपॉड्स। ये सबसे सस्ता है, शायद मीवी से मीवी के आसपास है ये। तो चाहो तो अगर आप मीवी नहीं पसंद कर रहे हो उस प्राइस पे तो आप इसे परचेज़ कर सकते हो। ये भी बहुत अच्छा है, इसकी रेटिंग भी बहुत अच्छी है और इसके लोगों ने परचेज़ करके रेटिंग बहुत अच्छी दे रखी है। मीवी के साथ था कि मीवी वाले को ज़्यादा देर तक आप यूज़ नहीं कर सकते हो, दो one hour one point five five hours के बाद कान आपके ईयर में दर्द होगा। नेक्स्ट की बात की जाए तो ये हमारा मीवी F30, ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है, इसके ऊपर भी ज़्यादा वीडियो नहीं है, तो ये मेरा लास्ट था, आप चाहो तो इसे भी कंसिडर कर सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में सारे TWS के लिंक दे दूंगा और मीवी का जो मैंने रिव्यू बना रखा था उसका भी लिंक दे दूंगा। वीडियो आती रहेंगी। मैं अभी थोड़ा सा इनएक्टिव हो गया था, बट मैं इस BBD sale में आप लोग को अच्छे से अच्छे ऑफर बताता रहूँगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
सॉरी दोस्तों, मैंने वीडियो को फिर से बीच में ऐड किया है। यहाँ पर मैंने एक अच्छी अच्छी कंपनी को मैंने नहीं दिया अपने लिस्ट में। मेरे को पता था कमेंट सेक्शन में आप लोग बोलोगे, उससे पहले मैंने यहाँ पे इसको ऐड कर दिया है। ये तुर्की का बर्ड्स क्यू वन, ये भी एक बहुत अच्छा है। मैंने लोगों का कमेंट सुना है, मैंने अपने यूट्यूब के कमेंट्स में भी बहुत ज़्यादा देखा है कि इसका रिव्यू बनाने के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि मैं अगर मैं इसे बाई करता हूँ तो इसका रिव्यू ज़रूर बनेगा, क्योंकि ये बहुत वैल्यू फॉर मनी है। इसमें आपको बहुत सारा environmental noise cancellation E N C मिलता है। अगर आप रियलमी वाला कंसीडर नहीं करना चाह रहे हो और आपको तुर्की का ये वाला, यानी कि तुर्की बर्ड्स की तुर्की एक कंपनी है, उसी का ये सब आपको जितना भी प्रोडक्ट है देखने को मिलेगा। तो चाहो तो आप इन सब में से कोई सा भी ले सकते हो, क्योंकि इनका गेमिंग ओरिएंटेड भी आता है, हर टाइप का आता है। तो इसमें आपको बहुत कुछ मिल जाता है, यानी कि सही है आपको डिजिटल मीटर, यानी कि इस प्राइस में आपको इतना खूबसूरत केस तो किसी में भी नहीं मिलता है कि ट्वेल्व हंड्रेड, थर्टीन हंड्रेड या एटलीस्ट वन थाउजेंड में भी आपको आ, मतलब ये सब ऑप्शन मिल रहा है। तो यार बहुत सही है ये देखा जाए तो। तो उम्मीद करते हैं यार आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अब मैं इसका भी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मेरे तरफ से ये भी रिकमेंडेड है। आपका बजट थाउजेंड नाइन्टी नाइन है और आपको इसका बहुत ज़्यादा अच्छा केस लग रहा है तो आप ज़रूर परचेज़ कर सकते हो। और उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ऑल नोटिफिकेशन पे, तो वीडियो आती रहेगी। Thank you.